बरेली में बहेडी कोटवाली छेतर में लड़की वालों ने एक युवक की हद्दा कर दी क्योंकि लड़का बीती रात में युवक के घर पर आ गई थी जिसके बाद ज़लाय लड़की के घर वालों ने आ सुबह में यूअक के घर पडचा कर यूअक को खर से उठा ले गए जब यूअक के घर वाले उसे बचाने आये तो लड़की के घर वालों ने उनपर भी हमला कर दिया है जिसमें यूअक की techno भी खायल हो गई है जिसके बाद यूक के घरवाले समझा बुचा कर उसे वापस लॉड आ दी हैं जिसके बाद यूक और यूटी के घरवालों ने बैठ कर टै किया था कि यूटी एक दूसरे से नहीं मिलेंगे जिसके बाद सब कुछ ठीक ठाक चलने लगा था लेकिन बीती रात में यूटी फिर से यूटी के घरवालों को मिली तो उसके घरवाले यूटी को लेकर वापस लेकर लाटाएं लेकिन सुबा होने पर यूटी के घरवाले यूख पर आ धमके और यूख को घर से उठा कर ले जाने लगे तो यूख के घरवाले भी यूख को बच्चाने में लगै, जिस पर यूडी की घरवालों ने यूदी की घरवालों पर इसमें यूदी की मा के ऊपर हमला करके यूदी को घर से उठा कर ले गए यूदी के पारिजनों का अरोप है जब हम लोग यूदी के घर पर पहुँचे तो उसकी लास एक रसी से लटकी हुई मिली थी परिज्णु ने आसंका जदाई है कि युवक का गला घोट कर उसके शव को रसी से लटकाए गया है जिससे ये लगे कि युवक में आत्महद्दा किया है चाहँने है, है कुए मैं बिवक में इंक्वनाया काॉद्ध। सब्सक्राइब न Questo जbres Lewis निकाल के लड़के पो दूसरी जगा ले ले गए दूसरेी घare कोई घर में बचाने वाला नहीं था गाओं का कोई कहा नहीं रहा था कोई बचाने वाला था नहीं तो रात में किसी टैम गई थी चार बजे लम्शन पता नहीं था किसे पहले भी कई बार हो चुपाया था है नहीं नहीं पहली वार है यूई जानता भी नहीं उसको कोई भी मैठर नहीं लड़के का नहीं दूके का नाम जाविध एड़के की उमर होगी फच्ची साल किताजी का क्या नाम अभाब जाविर अलीजा नत खवाव के रहा नहीं गुलरिया